हेलो, इस टॉपिक को अलग से लेने का कारण है कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। इवन आपके क्लास ट्वेल्थ के लिए, बोर्ड के लिए अगर देख रहे हैं तो भी इंपॉर्टेंट है, और नीट के हिसाब से भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं। कई बार जो रहते हैं आपकी घुमा फिरा के क्वेश्चंस पूछते हैं, तो थोड़ा सा इसको ध्यान रखेंगे। बहुत सिंपल सी चीज़ है। अभी एक प्रश्न दिमाग में उठता है, क्या कोई इतनी स्पीशीज हमारे सामने दिखती है? ठीक है, अभी इन स्पीशीज में अगर मैं कुछ को दो चार एक्सटिंक्ट हो गई या गायब हो गई, खत्म हो गई, कोई भी नहीं, जैसे डायनासोर थे पहले, आज गायब हो गए, तो क्या इस स्पीशीज के गायब होने से इकोसिस्टम पे कोई प्रभाव पड़ता है? तो ये इस प्रकार का जो था यहाँ पर इकोसिस्टम पे आपका इफेक्ट देखने के लिए यहाँ पर क्या था, पॉल एनरिच। कौन? पॉल एनरिच, जो कि क्या था, इकोलॉजिस्ट। कहां पर? स्टैनफोर्ड में। ठीक है, ये यूनिवर्सिटी है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, वहां पर ये इकोलॉजिस्ट था। उसने क्या किया, एक rivet popper hypothesis के नाम से क्या किया उसने, एक आ, अपने एक थ्योरी दी। थ्योरी की उसमें क्या बताया उसने, उसने बोला कि मान लो हम एक इकोसिस्टम को एरोप्लेन की तरह समझ लेते हैं। ठीक, वैसे तो दिख नहीं रहा है बट कोशिश करो कि ये आपका एक एरोप्लेन है जो उड़ रहा है। ठीक है, अभी इस एरोप्लेन में जो है क्या है, ये प्लेन जो है कैसे है आपका इकोसिस्टम। ठीक, अभी प्लेन किससे बना हुआ है, तो बहुत सारे मेटल से बना हुआ है और यहाँ बहुत सारे नट बोल्ट लगे हुए रहते हैं, अंदर चेयर वेयर है, सब कुछ है। ठीक है, अभी ये जितने भी पार्ट से बना हुआ है सब पार्ट क्या है, मान लीजिए अलग अलग स्पीशीज है। एक पार्ट जो मछली है, एक आपका यहाँ पर डॉल्फिन्स है, एक आपकी यहाँ पर जो है ब्लू व्हेल है, एक आपका यहाँ पर मगरमच्छ है। ठीक है, तो अलग अलग स्पीशीज से मिलके क्या हुआ, ये बना हुआ है प्लेन। ठीक है, तो यहाँ पर रिवेट मतलब हो गया आपका अलग अलग स्पीशीज। ठीक है, और प्लेन जो है आपका यहाँ पर क्या हो गया, ये पूरा इकोसिस्टम है। अभी मान लो कुछ चोटे भी रहते हैं अपने यहाँ पर, है ना, अपने इंडियन यात्री लोग तो सीधे साधे रहते नहीं, कहीं भी जाएंगे तो कुछ ना कुछ तो क्या करेंगे, भसका के ले आते हैं। तो यहाँ पर मान लो एक यात्री आया, उसने क्या किया, यहाँ से कुछ नट बोल्ट निकाला, कुछ ने टीवी निकाल लिया, कुछ ने कुछ निकाला और निकाल के क्या किया, भसका के लेके चल दिया अपना। ठीक, अभी मान लो यहाँ पर क्या एक नट निकालेगा तो प्लेन में कोई प्रभाव पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। ठीक, दूसरा नट निकाल लिया। अब ऐसे करते करते सारी यात्री निकालते जाएंगे तो एक समय ऐसा आएगा कि प्लेन का कोई भाग तो कमजोर हो जाएगा। ठीक, तो वैसी है प्लेन में से या फिर इकोसिस्टम में से एक आध स्पीशीज या एक दो स्पीशीज, कुछ कम ज्यादा स्पीशीज क्या हो जाए, एक्सटिंक्ट हो भी जाती है, तो ये इकोसिस्टम क्या करता है, अपने आप को बैलेंस कर लेता है। इसमें बहुत ज्यादा चेंजेस आपको दिखाई नहीं देते। ठीक, लेकिन अगर बहुत सारी स्पीशीज क्या हो जाएंगी, हट जाएंगी, यानी यहां से रिवेट को बहुत सारे नट बोल्ट को निकाल दिया तो प्लेन क्या हो जाएगा, क्रैश भी हो सकता है, यानी वीक या कमजोर हो जाएगा। ठीक है, दूसरा चीज यहां पर इंपॉर्टेंट जो इनके हिसाब से था कि कौन सा रिवेट या फिर कौन सा नट बोल्ट आप हटा रहे हो, ये भी इंपॉर्टेंट है। मान लो आपने क्या किया, जो पंख है इसके पास वाला को क्या कर रहे हो आप, नट बोल्ट को हटा रहे हो। अभी पंख ही तो बैलेंस बना के रखा था ना, अभी आपने पंख वाला निकाल दिया तो एक पंख टूट जाएगा, एक पंख टूट गया तो क्या हो जाएगा, आपका प्लेन एक ही तरफ झुक के नीचे और आप ऊपर, है कि नहीं, ऊपर से पहले नीचे आओगे फिर ऊपर जाओगे, डायरेक्ट ऊपर नहीं जाता कोई, है ना, पहले नीचे गिरेगा प्लेन वाला फिर ऊपर जाएगा। हाँ, आपको कोई पैराशूट दिया तो बात अलग है कि धीरे धीरे आओगे, ऊपर नहीं जाओगे, बट जाना तो है एक ना एक दिन तो, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं, इंपॉर्टेंट चीज हमारे लिए क्या याद रखने की, कि ये की स्टोन स्पीशीज जो है, ठीक, इसको क्या बोला जाता है, यानी जो इंपॉर्टेंट स्पीशीज होती है, यानी कि जैसे प्लेन के आपके विंग के पास वाली स्पीशीज जो है क्या है आपकी की स्टोन स्पीशीज होती है। ये क्या होती है, इंपॉर्टेंट स्पीशीज, यानी इनका एक भी स्पीशीज अगर लॉस हुई तो क्या हो जाएगा, ये पूरे इकोसिस्टम को क्या करता है, यहाँ पर फ्लाइट की सेफ्टी के लिए बहुत ज्यादा क्रिटिकल हो जाता है, ठीक है। यानी ये अकेला ही क्या है, यहाँ पर आपकी 50-60 स्पीशीज भी इकोसिस्टम को प्रभाव नहीं करेगी, बल्कि जबकि की स्टोन स्पीशीज की एक को भी अगर आप हटाओगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा प्लेन आपका क्रैश हो सकता है। तो ये किसने दिया था, पॉल एनरिच ने। तो हमें जो दो तीन चीजें याद रखनी, पहले तो ये सिस्टम याद रखना है कि क्या चीज को क्या कंसिडर किया गया था और उसने कंसिडरेशन के बाद में क्या बताया था कि प्लेन से अगर एक दो हटाएँगे तो क्या होगा और कौन सी जगह का हटाएँगे, ठीक है। तो ये दो पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक। चलिए इसके बाद का नेक्स्ट देखेंगे हम।